हॉलीवुड bollywood दोनों में सबसे बड़ा अंतर क्या है? मैं बताऊं, Interval. popcorn बेचने का हम हिंदुस्तानियों का सबसे चालाक तरीका। लेकिन कभी सोचा इंडियन फिल्मों में Interval क्यों होता है भाई? देखो, पुराने जमाने में फिल्में चलती थी कैमरा के रील से, तब एक रील से दूसरा बदलने में वक्त लगता था और वहां से Interval की शुरुआत हुई। लेकिन आजकल फिल्में डायरेक्ट सैटेलाइट से थिएटर आती हैं, तो फिर ये ब्रेक किस लिए? देखो, हॉलीवुड की film बनती है थ्री पॉइंट स्टाइल पे। वन, कहानी और उसके कैरेक्टर्स, टू, कैरेक्टर्स के बीच में कोई लफड़ा, और थ्री, उस लफड़े को सुलझाना। फिनिश, खत्म, दी एंड। Indian movies यहाँ फॉलो होता है फोर पॉइंट स्टाइल। वन, कैरेक्टर्स और उनको जोड़ने वाली कहानी, और इसी में लफड़ा क्या है वो भी बता दिया जाएगा। टू, Interval से ठीक पहले एक मिनी क्लाइमेक्स, आपको लगेगा film खत्म, लेकिन असलियत में ये अब शुरू हो रही है। थ्री, रिवीजन, लफड़ा क्या है और किसके बीच में है। रिवीजन, क्योंकि आप कोल्ड ड्रिंक और popcorn में बिजी होते हो। फोर्थ, क्लाइमेक्स, पेट की भूख और film की कहानी दोनों खत्म। अब समझे टीवी पे film देखने में मजा क्यों नहीं आता, क्योंकि हम मिनी क्लाइमेक्स को छोड़कर सीधा क्लाइमेक्स तक चले जाते हैं।